हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? मैं सागर यादव एक बार फिर से आपके लिए एक नई वीडियो लेके आया हूँ। आज हम बात करने जा रहे हैं वार्म अप के बारे में। वार्म अप, सही सुना आपने। बहुत सारे लोग आपने देखे होंगे जिनमें बोलते होंगे क्या है वार्म अप, क्यों करना है, टाइम वेस्टेज है। उनको इसके बेनिफिट्स नहीं पता। मैं आपको बताता हूँ, साइंटिफिकली बताता हूँ। A good warm up before a workout. आप जब भी कोई वर्कआउट स्टार्ट करने जा रहे हैं, <clears throat> अगर उससे पहले आपने अपनी बॉडी को वार्म किया, वार्म अप किया प्रॉपर, तो ये आपके ब्लड वेसल्स को डायलेट करता है, ठीक है, और ये इंश्योर करता है कि आपके मसल्स तक प्रॉपर ब्लड पहुंचे, प्रॉपर ऑक्सीजन पहुंचे, प्रॉपर न्यूट्रिशंस पहुंचे, ठीक है, और ये आपकी जो बॉडी टेम्परेचर है उसको भी राइज करता है। अब बहुत से लोग बोलेंगे कि आ, शरीर गर्म नहीं हो रहा यार, एक्सरसाइज करने का मन नहीं कर रहा। क्यों नहीं कर रहा? क्योंकि उन्होंने वार्म अप नहीं किया। शरीर गर्म कैसे होता है? ऐसा तो नहीं कि आपको उठा के तवे पे बिठा दिया कि हाँ शरीर गर्म हो गया। शरीर गर्म से मतलब है कि अगर आप प्रॉपर वार्म अप कर रहे हो जिम में जाके एक्सरसाइज से पहले, तो जैसे जैसे आप वार्म अप करोगे आपके हार्ट का सर्कुलेशन फास्ट होगा, आपके मसल्स में प्रॉपर ब्लड जाएगा। जा तो वैसे भी रहा है लेकिन इस स्पीड में थोड़ा थोड़ा ग्रेजुअली इंक्रीज होगा। उससे क्या होगा कि आपकी बॉडी का टेम्परेचर भी उसके साथ इंक्रीज होगा, बिकॉज आपके ब्लड का फ्लो इंक्रीज हुआ है, ठीक है। ये होता है वार्म अप के पीछे। अगर आप सपोज कीजिए बाहर का टेम्परेचर बहुत डाउन है, अगर आप जिम में आए हो, ठीक है, तो आपके वेसल्स ऑटोमेटिकली कॉन्ट्रैक्ट है, आपको आप इंजर्ड हो सकते हो अगर आपने जाते के साथ एक्सरसाइज परफॉर्म की। तो बहुत से लोग देखे होंगे कि आपने जाते के साथ बेंच पे लेट गए, वेट लगा रहे हैं, फिर कह रहे हैं कि हमारे शोल्डर में पेन हो रहा है, हमारे रिस्ट में पेन हो रहा है। तो ये सब चीज़ें नहीं करनी है बिकॉज आपको प्रॉपर नॉलेज नहीं है, आप प्रॉपर बॉडी को टाइम नहीं दे रहे उसके अकॉर्डिंगली प्रिपेयर होने का। अगर कोई आपसे बोले आप सो रहे हो बेड पर और आपको बोले कि आपको मैराथन भागना है, तो भैया टाइम तो दो, तभी तो आप प्रिपेयर होगे। सेम बॉडी का कॉन्सेप्ट है। इसके बेनिफिट्स आप, मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहला ये कि आपके बॉडी का टेम्परेचर राइज करता है ताकि आपके मसल्स प्रॉपर रेडी हो जाएं, एक्टिवेट हो जाएं, वो इंजर्ड ना हो, ठीक है। एक्टिवेट एंड मोबिलाइज, जैसे मैंने बताया कि एक्टिवेट करता है मसल्स को। स्ट्रेंथ एंड पावर, आपकी स्ट्रेंथ और पावर को इंक्रीज करता है। कैसे? ताकि आप जब भी एक्सरसाइज वार्म अप के बाद परफॉर्म करने जाओगे तो आपके बॉडी का टेम्परेचर हाई होगा, ठीक है। आपका ब्लड प्रॉपर जहाँ पे आपने जैसे आपने कोई स्पेसिफिक आज पार्ट को ट्रेन करना है, आपने प्रॉपर वार्म अप किया, उस पार्ट को भी इंक्लूड किया, तो वहाँ के मसल्स एक्टिव हो चुके हैं, आपको प्रॉपर स्पीड मिलेगी, स्ट्रेंथ मिलेगी, पावर मिलेगा, ठीक है। रेट ऑफ फोर्स डेवलपमेंट, आप अच्छे से फोर्स लगा सकते हो, आप अच्छे से वेट लिफ्टिंग कर लिफ्टिंग कर सकते हो, अच्छे से अपने मसल्स को कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हो। Muscle contraction and relaxation speed, ये कॉन्ट्रैक्शन स्पीड को भी बढ़ाता है। ब्लड टू मसल्स, प्रॉपर मसल्स तक ब्लड को पहुंचाता है जहाँ पे आपने उस बॉडी पार्ट को ट्रेन करना है वहाँ पर। एंड ऑक्सीजन डिलीवरी, जैसा कि मैंने बताया कि आपके ब्लड का फ्लो फास्ट होगा तो क्या होगा, आपके ऑक्सीजन की डिलीवरी फास्ट, ऑक्सीजन भी उतनी ज़्यादा ब्लड के पास जाएगी, बॉडी पार्ट के पास जाएगी सॉरी, और उतने प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स जाएंगे वहाँ पे, तो आपका जो फटीग होगी मसल्स वो आपके प्रॉपर सेट लगाने के बाद होगी, आप अच्छे से रेपिटेशन परफॉर्म कर पाओगे, ठीक है। एंड प्रिवेंट इंजरी, बेसिकली ये तो है ही श्योर कि आपकी इंजरी होने से बचाता है, ठीक है। Better transition for nervous impulse, आपके नर्वस सिस्टम को प्रॉपर रेडी कर देता है, मसल माइंड कनेक्शन जो बोलते हैं वो बेटर परफॉर्म करता है, बेटर अच्छे से कनेक्ट हो पाता है। And get the cardiovascular system ready, और सबसे इंपॉर्टेंट आपके हार्ट को रेडी कर देता है, आपके कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम को रेडी कर देता है, बिकॉज इसमें ग्रेजुअली धीरे धीरे हार्ट बीट बढ़ती है, हार्ट प्रेशर बढ़ता है। ये नहीं कि आप आ, सो रहे हो, आप उठ के गए और जाते के साथ परफॉर्म, नहीं, ये गलत है। आप अपनी बॉडी को टाइम दीजिए, आप उसको रेडी करो ताकि वो अच्छे से परफॉर्म कर पाए, ठीक है। अब बात करते हैं कि इंटेंसिटी क्या रखनी है। अब मैंने वार्म अप का बता दिया, ऐसा नहीं कि आप फुल भर गए और जाते के साथ 15-20 मिनट तक वार्म अप में ही लगे हुए, ये नहीं करना। आपको लो से मॉडरेट या लाइट से मॉडरेट इंटेंसिटी पे आपको ट्रेन करना है, आपको वार्म अप परफॉर्म करना है, और आपको 5 से 10 मिनट काफ़ी है। अगर आप, आप प्रॉपर वार्म अप कर रहे हो, 5 से 10 मिनट का टाइम इनफ है। अगर आप ज़्यादा टाइम और ज़्यादा हाई इंटेंसिटी वार्म अप में लगा दोगे तो भैया आप सेट कैसे परफॉर्म करोगे, ना आप प्रॉपर एक्सरसाइज कर पाओगे। फिर बोलोगे कि वार्म अप ने ही हमें ख़त्म कर दिया, वार्म अप ने ही हमारे सारे ग्लूकोज को डिप्लीट कर दिया है, तो उसका भी कोई फ़ायदा नहीं है। एक अच्छे वे के लिए है ये, अच्छे से परफॉर्म करो, इसके टाइम एंड ड्यूरेशन को पहचानो, उस हिसाब से इसको परफॉर्म करो, इसका अब्यूज़ मत करो, ठीक है। ये आपके स्ट्रेंथ में, आपके मसल्स बिल्डिंग गोल में, आपके परफॉर्मेंस में ज़रूर इंप्रूवमेंट लेके आएगा। और नेक्स्ट वीडियो जो आएगी कूल डाउन एंड स्ट्रेच पे आएगी। सही, स्टे कनेक्टेड, thank you.